Odisha का खाना एक तो, और एक वो होता है ना आपका पखाल, तो ग- मैं जब गर्मी में आता हूँ तो उसको मैं खाता हूँ बड़े चाव से।
ଆପଣ ତାଙ୍କୁ ବିଭିନ୍ନ ଚଳଚ୍ଚିତ୍ରରେ ଖଳନାୟକ ଭୂମିକାରେ ଦେଖିଛନ୍ତି। ସେ ନାଇନଟିନ୍ ଟ୍ୱେଣ୍ଟି ହଉ ବା କ୍ରିଏଚର ଥ୍ରୀ ଡି ବା ହେ ଷ୍ଟୋରିଠୁ ୱାନ୍ ଠୁ ନେଇ ଥ୍ରୀ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏବଂ ଓଡ଼ିଆ ଚଳଚ୍ଚିତ୍ର ପ୍ରଥାରେ ମଧ୍ୟ ସେ ନଜର ଆସିଥିଲେ ଖଳନାୟକ ଭୂମିକାରେ ଏବଂ ଆପଣ ତାଙ୍କୁ ଢେର ସାରା ଭଲ ପାଇବା ମଧ୍ୟ ଦେଇଥିଲେ। ଆଜ୍ଞା ହଁ, ମୁଁ କହୁଛି ବଲିଉଡ ଅଭିନେତା Yash Ahlawatଙ୍କ କଥା। ସିଧାସଳଖ ଆଲୋଚନା କରିବା ଏବଂ ସ୍ୱାଗତ କରିବା ଅର୍ଗସକୁ। सर, पहले तो Argus News में स्वागत है and many many happy returns of the day.
Thank you so much. <laughs> Thank you so much Kavita ji, और जय जगन्नाथ सबको।
सर, अ, हमारा Odisha आपको कैसा लगा?
जी, Odisha से मैं बहुत प्यार करता हूँ। मैं करीब 2006 से, अ, मैं उससे पहले से भी Odisha आ रहा हूँ। और मेरी जो पहली फिल्म रिलीज़ हुई थी नाइनटीन ट्वेंटी दो हज़ार आठ में, तो तब यहाँ पे बाढ़ आई हुई थी Odisha में, तो हम लोग आए थे प्रमोशन के लिए। तो Odisha सबसे बेस्ट जगह है। यहाँ का खाना, यहाँ के लोग, कल्चर, एवरीथिंग बहुत अच्छा लगता है। अभी हमने Pratha की भी शूटिंग यहाँ पे की। Pratha की शूटिंग Odisha में कोरापुट में हुई है, और राजस्थान जयपुर में हुई, दिल्ली में हुई, हरियाणा में हुई। तो Odisha का जो शूट हमारा था सबसे बेस्ट था। यहाँ के लोग, मतलब आपको, अ, हमारे शूट में एक सॉन्ग था, उसमें करीब 800-900 पब्लिक रही होगी। तो कोई भी एक भी पब्लिक आपको कोई परेशान नहीं करती। आप बोलोगे आप ताली बजाइए, वो ताली बजाते हैं। इतने प्यारे लोग हैं, बहुत अच्छा लगा मुझे यहाँ शूट करके।
बॉलीवुड और हॉलीवुड डिफरेंस क्या है?
अ, देखिए, डिफरेंस तो यही है कि भाई, अ, बॉलीवुड जो है वो एक माँ है, और बाकी जो हॉलीवुड हो गया कि साउथ का हो गया, ये सब उसके बच्चे हैं। तो, अ, हर आर्टिस्ट चाहता है कि मैं बॉलीवुड में काम करूं, और बॉलीवुड वाले चाहते हैं कि हम लोग रीजनल सिनेमा भी करें। तो Odisha तो अच्छा है, Odisha का सिनेमा का सिनेमा की इज्जत है, एक नाम है, मुझे बहुत अच्छा लगा।
सर, हर फिल्म में आप नेगेटिव कैरेक्टर पर आते हो, अ, इस ऐसा क्यों?
देखिए, अभी, अ, हमारी जो एज है वो हीरो बनने की तो है नहीं। तो, अ, मैं जब से स्टार्ट किया एक्टिंग कैरियर, तो मेरा मानना है कि नेगेटिव कैरेक्टर थोड़ा क्या है कि जल्दी आप फेमस हो जाते हो, जल्दी लोगों की नज़र में आ जाते हो। इसलिए मैं कोशिश करता हूँ कि जिसमें भी वेब सीरीज हो कि फिल्म हो, कि मेरे को नेगेटिव कैरेक्टर ही मिले। तो इसलिए मेरे को मैं नेगेटिव कैरेक्टर करता हूँ।
Odia Film Pratha फिल्म बारे में क्या बोलेंगे और एक्सपीरियंस कैसा था शूटिंग समय पर?
शूटिंग का तो ग्रेट एक्सपीरियंस था। और Pratha जो है वो एक गांव से स्टार्ट होती है स्टोरी और बहुत प्यारी फिल्म है। Odisha के सब लोगों ने पसंद भी किया। उसके बाद काफ़ी सारी चीज़ें भी हुई। तो आ, मैं तो इसको भी पॉजिटिव वे में लेता हूँ कि जितना भी आ, हमारी प्रोड्यूसर ने भी जितना कोशिश किया और आप लोगों ने काफ़ी साथ दिया उनका, कम से कम सरकार तक बात पहुंची और कुछ ना कुछ फ़ायदा होगा Odia Film का, तो उड़िया इंडस्ट्री का। तो जो ईश्वर करते हैं वो अच्छे के लिए करते हैं।
ये जो बॉलीवुड में जो लोग का, काम करने चाहते हो, इस लोगों को क्या टिप्स देना चाहेंगे आप?
बॉलीवुड में अगर आपको काम करना है तो मेरा जो एक्सपीरियंस है पंद्रह सालों का, तो मैं आपको यही सजेशन दूंगा कि पहले तो आप एक्टिंग सीखिए, जब आप परफेक्ट हो जाएं उसके बाद आप बॉम्बे में कोई एक अच्छा लिंक ढूंढिए। आप का मान लो कोई लिंक नहीं है और आप ऐसे ही बॉम्बे जा रहे हो तो थोड़ा आपके लिए मुश्किल होगा। मतलब एक परसेंट चांस है कि आपको वहाँ काम मिलेगा, क्योंकि सब कुछ अभी वहाँ लिंक पे है। तो मैं तो यही सजेशन दूंगा यूथ को कि आप थोड़ा अपना कुछ कोई परिचय वहाँ पे देखिए और उसके बाद आप बॉम्बे शिफ्ट होइए।
सर, Odisha का क्या क्या चीज़ आपको पसंद है? रसगुल्ला जो सब है ना।
<laughs> Odisha का खाना एक तो, और एक वो होता है ना आपका पखाल, तो मैं जब गर्मी में आता हूँ तो उसको मैं खाता हूँ बड़े चाव से। बाकी फ़िश है, प्राउंस है, बहुत फ्रेश मिलता है। और कमाल की बात यह है कि मैंने Odisha आके ही फ़िश खाना स्टार्ट किया था फर्स्ट टाइम। तो खाना बहुत अच्छा है और सबसे अच्छी बात लोग पॉजिटिव हैं और Odisha से सेटिस्फाइड इंसान आपको कहीं नहीं मिलेगा। अगर वो पाँच हज़ार रुपये का जॉब कर रहा है तो भी वो सेटिस्फाई है, खुश है, और वो पाँच लाख का कर रहा है तो भी सेटिस्फाई है। ये सिर्फ इसी स्टेट में है। तो Odisha तो नंबर वन है, बहुत प्यारे लोग हैं जी।
ओके। और Odisha में आपको जो फैन है या इस क्या बोलेंगे?
फ़ैन को मैं thanks बोलूँगा कि उन्होंने हमको इतना प्यार दिया Odia Film में, और आगे भी मैं अभी कोशिश कर रहा हूँ कि मैं और Odia Film करूँ। और आपके माध्यम से जो भी डायरेक्टर प्रोड्यूसर हैं उनको भी हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हम अवेलेबल हैं, कोई भी मेरे लिए अगर अच्छा करेक्टर है तो मैं ज़रूर करना चाहूँगा। और इसके अलावा मैं एक शो करता हूँ दिल्ली में हर साल, बॉलीवुड मिस्टर मिस इंडिया।
अभी उसका सीज़न फाइव होगा, तो वो छः दिन का शो है। तो उस छः दिन में हम पूरे देश से जो है ना बच्चे सेलेक्ट करते हैं, फिर उनको वहाँ ट्रेनिंग देते हैं, ग्रूम करते हैं। तो अगर कोई भी बच्चा बॉलीवुड से रिलेटेड किसी प्रकार की कोई हेल्प चाहिए किसी को, किसी यूथ को Odisha से, तो मेरे इंस्टाग्राम पे वो मुझे इनबॉक्स कर सकता है। तो मुझसे जो भी हेल्प हो पाएगा मैं ज़रूर करूँगा, हंड्रेड परसेंट करूँगा।
Thank you so much sir. ଯେମିତି ଆମେ ଆଲୋଚନା କରୁଥିଲେ ଅଭିନେତା Yash Ahlawatଙ୍କ ସହ ଏବଂ ସବୁଠୁ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କଥା ହେଉଛି Odisha ଆସିଛନ୍ତି, ଓଡ଼ିଶାର ଖାଦ୍ୟ ଖାଇଛନ୍ତି ଏବଂ ଢେର ସାରା ପ୍ରଶଂସା କରିଛନ୍ତି ପଖାଳକୁ ଏବଂ Odisha ଆସିକି ମାଛ ଖାଇବା ମଧ୍ୟ ଶିଖିଛନ୍ତି, ଯାହାକି ଆମ ଓଡ଼ିଆ ଓଡ଼ିଶାବାସୀଙ୍କ ପାଇଁ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଭଲ ଖବର। ଆଉ ଯେହେତୁ ବାହାରୁ ଲୋକମାନେ ଆସନ୍ତି ଆଉ ଓଡ଼ିଶାରେ ରହିକି ତାଙ୍କୁ ବେଶୀ ଖୁସି ଲାଗେ ଆଉ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରଶଂସା କରନ୍ତି ଆମକୁ ବି ବେଶୀ ଖୁସି ଲାଗେ ସେଇ ସମୟରେ। ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ କ୍ୟାମେରା ପର୍ସନ ପ୍ରଦୀପ୍ତଙ୍କ ସହ କବିତା ସ୍ୱାଇଁ, Argus News।
ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲା ତେବେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ।